नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और अपने चैनल SUJAY EDUCATOR में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा जो चैनल है वो जीके से रिलेटेड और इसमें जीके से रिलेटेड बात की जाती है। और अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, NTPC हो, GROUP-D हो या किसी भी एग्जाम हो, SSC हो, IBPS bank हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें जीके आता है, तो दोस्तों बस हमारे वीडियो में बने रहिए और हमारे चैनल पे रेगुलर आप पढ़ते रहिए दोस्तों, क्योंकि ये चैनल आपको बहुत कुछ सिखा कर जाएगा। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग का रोज़ का सेशन चल रहा है NTPC GROUP-D का, जो कि अभी बचा हुआ है दोस्तों 80 डेज मुश्किल से, और 80 डेज में रोज़ हम लोग टॉप 25 क्वेश्चन SCIENCE के डिस्कस कर रहे हैं जीए का। और सुबह के बेसिस पे सुबह 10 बजे हम लोग पर डे सुबह 10 बजे हम लोग रोज़, अ, डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों 25 क्वेश्चन SCIENCE के। तो चलिए बिना किसी टाइम को गवाए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का कि साबुन के बुलबुले का जो अंदर का दाब होता है दोस्तों, कभी भी आप देखे होंगे कि साबुन के बुलबुला जो निकलता है उसके अंदर जो ये दाब होता है, इसमें भरा हुआ जो, ठीक है, ये सब जो दाब होता है वो किससे अधिक होता है? तो दोस्तों वो जो, अ, होता है वो, वायुमंडलीय जो दाब होता है दोस्तों, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है, वायुमंडलीय दाब, उससे भी इसमें अधिक दाब होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बादलों में वायुमंडल में, वायुमंडल में तैरने का जो कारण है वो क्या है? आप देखे होंगे दोस्तों कि वायुमंडल में, अ, जो बादल होता है, जैसे ये वायुमंडल है, इसमें अंदर ये क्लाउड है वो तैरते रहता है, ठीक है, बादल जो है वो तैरते रहता है। तो इसका तैरने का जो कारण क्या है? तो इसका तर-, तैरने का जो कारण है दोस्तों वो है कि इसका डेंसिटी कम होता है, घनत्व इसका कम होता है, ठीक है, बादल का। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान क्यों होता है? समुद्र में अगर नदी की अपेक्षा बात करें तो उसमें तैरना आसान होता है। तो तै-, तैरना आसान इसलिए होता है क्योंकि जो समुद्र का जो डेंसिटी होता है वो अधिक होता है, ठीक है, तो उससे इसलिए जल्दी उससे तैरना आसान होता है। नेक्स्ट, जब कोई जहाज़ नदी से सागर में घुसता है तब क्या होता है? अगर अभी कोई, कोई मान लीजिए कि जहाज़ है, अगर वो चल रहा है, अ, नदी में, तब तक तो, तब तक तो एक समान सतह पे चल रहा है, लेकिन जैसे ही वो सागर में घुसता है, सी में घुसता है, ठीक है, तो उसका जो सतह होता है उस सतह से थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है, जितना लेवल उसका अभी होता है उससे ऊपर वो उठ जाता है दोस्तों, ठीक है, जहाज़ कुछ ऊपर उठ जाता है, ठीक है। कांच में प्रकाश का वेग कितना होता है? कांच में यानी शीशा में बात कर रहा है दोस्तों, तो होता है two into ten to the power eight metre per second, और अगर एयर में पूछेगा तो three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट और तापक्रम, फ़ारेनहाइट तापक्रम जो होता है वो सेंटीग्रेड, अ, तापक्रम का दुगना होता है। तो किसमें होता है ऐसा दोस्तों कि फ़ारेनहाइट जो होता है वो डबल होता है सेंटीग्रेड का, ठीक है, सेंटीग्रेड का क्या होता है, डबल होता है। तो 160 डिग्री फ़ारेनहाइट पे ठीक है दोस्तों, वो आपका होता है एक सौ साठ डिग्री फ़ारेनहाइट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थों को ताज़ा रखने के लिए कितना सुरक्षित तापमान होना चाहिए? ठीक है, कितना सुरक्षित तापमान होना चाहिए ताकि उसमें जो रखा हुआ खाद्य पदार्थ है, खाना वाला जो पदार्थ उसमें रखा हुआ है वो ठंडा रहे, ताज़ा रहे। ठीक है, तो चार डिग्री सी। ठीक है, नेक्स्ट, जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो लगभग कित-, लगभग कितने डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है? अगर दो लोग बात करते हैं, आप लोग को मालूम होगा कि साउंड जो है उसका साउंड का जो हम लोग बात करते हैं या बोलते हैं वो डेसिबल में मापा जाता है। तो हम लोग जब बात करते हैं तो उसमें कितना डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होता है, तो बात करते हैं दोस्तों तो उसमें आपका तीस डेसिबल होता है। ठीक है, लेकिन जब अगर हम शोरगुल करते हैं या हल्ला होता है तो उसमें लगभग पचासी डेसिबल आपके एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, जितने भी डिस्कस कराएंगे वो सब कभी ना कभी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। तो पचासी डेसिबल शोरगुल करने में और बात करने में तीस डेसिबल याद रखिएगा। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए प्रयोग में क्या लाया जाता है? क्रिस्टल के अगर हमको संरचना जानना होगा तो प्रयोग में लाया जाता है दृश्य प्रकाश को। ठीक है, दृश्य प्रकाश को प्रयोग में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घड़ी में अधिक क्रिस्टल का कार्य किस पर आधारित होता है? तो घड़ी में जो अधिक क्रिस्टल का जो कार्य होता है दोस्तों वो आधारित होता है विद्युत प्रभाव पर। ठीक है, किस पे होता है? विद्युत प्रभाव पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, टंगस्टन की खोज किसने की? तो टंगस्टन की खोज की है दोस्तों, टंगस्टन अगर आपको सबसे पहले बात बता दें कि टंगस्टन किसमें पाया जाता है, बल्ब के फिलामेंट जो होता है वो, जो उसका फिलामेंट होता है वो टंगस्टन से ही बना होता है। ठीक है, और टीन सीसे से बना होता है टंगस्टन। टंगस्टन की खोज किसने की है? तो डब्ल्यू आर ब्रदर्स ने की है सेवनटीन एटी थ्री में। किसने की है? डब्ल्यू आर ब्रदर्स ने खोज की है इसकी। ठीक है, सेवनटीन एटी थ्री में। चलिए यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हेलोजन लैंप का तंतु किस मिश्र धातु का बना होता है? हेलोजन जो लैंप होता है दोस्तों, उसमें कभी कभी देखे होंगे कि हेलोजन जो है उसमें बहुत सारा हीट प्रोड्यूस होता है, हीट भी लग, हीट एनर्जी भी निकलती है उससे। तो हेलोजन लैंप का जो तंतु होता है वो किस मिश्र धातु का बना होता है? तो बना होता है दोस्तों दो चीज़ का, एक टंगस्टन का बना होता है और एक सोडियम का बना होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि मानव शरीर के विद्युत प्रतिरोध के परिमाप की कोटि क्या है? तो होता है दोस्तों उसका ten to the power six ohm. क्या होता है? Ten to the power six ohm. Ohm को ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, और ओम किसका ऐसा यूनिट है दोस्तों? ओम का बात करेगा तो रेजिस्टेंस का होता है, रेजिस्टेंस का ऐसा यूनिट होता है ओम। ठीक है, यानी प्रतिरोध का ऐसा यूनिट होता है ओम। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि फ्लोरेसेंट ट्यूब में कौन सी गैस भरी होती है। तो फ्लोरेसेंट ट्यूब में भरी होती है दोस्तों आपका मर्क्यूरिक ऑक्साइड और नियोन। अगर हम पूछ लें आपसे कि ट्यूबलाइट में कौन सी गैस भरी होती है, तो ट्यूबलाइट में होती है आर्गन के साथ मरकरी वेपर। ठीक है, आर्गन के साथ क्या होता है? मरकरी वेपर होता है ट्यूबलाइट में भरा हुआ। फ्लोरेसेंट ट्यूब में पूछेगा तो मर्क्यूरिक ऑक्साइड और नियोन गैस इसमें भरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु रिएक्टर है क्या? परमाणु परमाणु रिएक्टर है एक आणविक भट्टी। क्या है? आणविक भट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, आर्सेनिक 74 रेडियो एक्टिव का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो आर्सेनिक 74 जो रेडियो एक्टिव का जो प्रयोग होता है वो किया जाता है दोस्तों आपका ट्यूमर के इलाज में, ठीक है। किसमें किया जाता है? ट्यूमर के इलाज में। ट्यूमर जो इलाज होता है वो मस्तिष्क का होता है, ब्रेन का होता है, ठीक है। तो उसके इलाज में आर्सेनिक 74 का यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंतों के रोगी के निदान में किन किरणों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। आंतों के रोगी के निदान के लिए अगर उसको मतलब ठीक करने के लिए उस किन किरणों का प्रयोग किया जाता है, तो एक्स किरणों का प्रयोग किया जाता है। अगर एक्स किरणों के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो एक्स किरणों की खोज किसने की है? रॉन्टजन ने की है। अगर आपने सब मेरा वीडियो नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ पर जाकर देख सकते हैं, अपडेटेड रहता है और बहुत सारे जीके आपको टॉपिक वाइज जीके और एंशिएंट हिस्ट्री सब मिलने को देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो ये सब आप देख सकते हैं वहाँ पर जाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सी फोर्टीन समस्थानिक की खोज किसने की है? तो सी फोर्टीन जो ये कार्बन का जो समस्थानिक है, समस्थानिक से मतलब होता है आइसोटोप। क्या होता है? आइसोटोप, ठीक है। तो आइसोटोप ये जो होता है इसकी खोज किसने की है? तो ई किल्बी ने की है, एफ किल्बी ने, ठीक है, एफ किल्बी ने की है। नेक्स्ट है कि गैस इंजन की खोज किसने की है? तो गैस इंजन की खोज की है दोस्तों डाइमलर ने, ठीक है ना, डैमलर, सॉरी यहाँ पर मिसप्रिंट कर दिया है, यहाँ पर होगा डैमलर, ठीक है। गैस इंजन की खोज किसने की है? डैमलर ने। नेक्स्ट है लेजर का पूर्ण रूप क्या है? अब देखिए लेजर को ऐसे लिखाता है, अब इसका आपसे पूछ रहा है क्या फुल फॉर्म, तो बस याद रखिए कि light amplification, light amplification by stimulated emission of radiation, याद रखिएगा क्या होता है, लाइट एम्प्लीफिकेशन बाय स्टिम्युलेटेड, ठीक है, इमिशन ऑफ रेडिएशन। चलिए लेजर का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रडार का आविष्कार कौन है? रडार की आविष्कार जो किसने की है? तो रॉबर्ट ब्राउन ने की है दोस्तों, कि रॉबर्ट वाटसन ने, सॉरी रॉबर्ट ब्राउन ने नहीं, रॉबर्ट वाटसन ने किया है। किसका खोज? आपका रडार का, ठीक है। रडार का फुल फॉर्म भी बता दिए आपको। नेक्स्ट है स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए उसमें क्या बढ़ाया जाता है? तो उसमें बढ़ाया जाता है दोस्तों क्रोमियम की मात्रा। क्या बढ़ाया जाता है? क्रोमियम की मात्रा उसमें बढ़ा दी जाएगा तो स्टील की जो कठोरता होती है उसको उसमें बढ़ जाएगा, ठीक है, क्रोमियम मात्रा। नेक्स्ट है जीव विकास। जीव विकास को सबसे पहले किसने समझाया था? तो जीव विकास को सबसे पहले समझाया था यानी इवोल्यूशन कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है? इवोल्यूशन। तो इसको सबसे पहले समझाया था किसने? लेमार्क ने समझाया था। किसने समझाया था? लेमार्क ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा क्या होता है? तो हल्दी के पौधे का खाने लायक हिस्सा जो होता है दोस्तों वो होता है प्रकंद। क्या होता है? प्रकंद होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ठंडक उत्पन्न करने के लिए, शायद हो सकता है ये लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का, ठंडक उत्पन्न करने के लिए रेफ्रिजरेटर में कौन सा द्रव उपयोग किया जाता है? तो आपका किया जाता है फ्रियॉन का, ठीक है। किसका उपयोग किया जाता है? फ्रियॉन का। तो चलिए दोस्तों आज हम लोगों ने फिर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन डिस्कस किया, इंपॉर्टेंट 25, आप चाहे तो गिन सकते हैं। तो जितने भी अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की, अगर उसमें जीके आ रहा है तो हमारे चैनल पर बने रहिए और जितने भी प्लेलिस्ट अभी हम बनाए हुए हैं आप वहां से एक एक करके वीडियो देख सकते हैं। आपका इससे NTPC और GROUP-D तो कंफर्म है कि इससे हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, रेगुलर अगर आप इससे स्टडी करते हैं तो। और इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे TELEGRAM GROUP में ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहाँ से जाकर क्लिक कर कर लिंक पे आप डायरेक्ट हमारे चैनल में जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि बेल आइकन दबाइएगा तो आपका वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और लाइक करना ना भूलें दोस्तों, कमेंट बताइए कैसा वीडियो लगा। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नया मदर ट्रिक नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।